हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं हूं Pushpa, Pushpa real blog channel में आप सभी फ्रेंड्स का एक बार फिर से मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूं। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूं सभी ऑल फ्रेंड्स अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूं फ्रेंड्स। ये मेरा वीडियो है, इससे लास्ट वीडियो मेरा धनतेरस का गया था और उसके बाद से फिर मुझे टाइम नहीं मिल पाया था। तो अभी फ़िलहाल ये जो मेरा वीडियो है ये दिवाली का दिन का है और दिवाली ब्लॉग है। ये काफ़ी लेट हो गया है। तो दिवाली के दिन का ये मतलब दिन के 12 बजे से मैंने दिवाली के दिन वीडियो शुरू किया था, क्योंकि सुबह से मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिल पाया था। ये देखिए पीछे का आप जितना देख रहे हैं ना, ये सारा सफाई मैंने ना दिवाली वाले दिन ही किया था। यहाँ पर पहले आप लोगों ने नोटिस किया होगा बहुत ज़्यादा कबाड़ था, तो मॉर्निंग का सारा साफ़ सफाई करके खाना वगैरह बनाने के बाद फ्री होकर यहाँ की सारी साफ़ सफाई करी थी मैंने, उसमें मेरा बहुत टाइम चला गया। उसके बाद फिर यहाँ पर गर्म पानी वगैरह किया नहाने के लिए, क्योंकि फ्रेंड्स गांव में तो देहात में तो यही हमारे गीजर होते हैं, चूल्हा ही हमारे गीजर होते हैं। यहाँ पर सारे काम चूल्हे पे होते हैं, तो उसी तरीके से पानी भी चूल्हे पे गर्म किया जाता है। तो इस तरीके से मट्टी लगाकर और मैं हंडी में रख देती हूँ, तो अच्छे से पानी खूब अच्छे से गर्म हो जाता है। और हम लोग तो तीनों लोग, मेरे हस्बैंड भी, मैं भी और बेदू भी, हम लोग गर्म पानी से ही सर्दियों में नहाते हैं। वहाँ पर हम लोग गर्म पानी से ही नहाते हैं मिक्स करके, तो वही हमारी आदत है। तो बस यहाँ भी मैं इस तरीके से कर लेती हूँ, चूल्हे पे खूब आराम से हो जाता है। बस एक बार चूल्हा जल जाए तो फिर तो पानी आराम से गर्म हो जाता है। तो यहाँ पर पानी गर्म एक बार हो चुका है, तो यहाँ पर मैं मिक्स कर कर बेदू को धूप में नहला रही हूँ। बाथरूम में ठंड लगे इसलिए मैं इसको ना यहाँ पर बाहर ही धूप में नहला रही हूँ। तो यहाँ पर इसको मैं अच्छे से, यहाँ पर बहुत धूल मिट्टी में खेलती है ना, तो थोड़ा सा इसको अच्छे से मैं हाथ पैर इसके रगड़ के साफ़ करके उसके बाद इसको मैंने शैम्पू करके अच्छे से नहला दिया। और फ्रेंड्स दिवाली वाले दिन मेरी बेदू ने ये वाला ड्रेस पसंद किया था अपने लिए कि मैं ये वाला ड्रेस पहनूंगी, तो ये वाला ड्रेस इसको मैंने पहनाया है और काफ़ी अच्छा इसका फेवरेट ड्रेस, इसके बर्थडे का ड्रेस है ये, तो ये इसको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आज दिवाली वाले दिन इसने अपने बर्थडे वाला ही ड्रेस पहना था और काफ़ी अच्छा है, इसको पसंद है। बच्चों को वही पहनाना चाहिए चीज़ें जो कि उन्हें पसंद आए। तो बेदू को मैं जो है उसी के पसंद के कपड़े पहनाती हूँ, उसको मैं पूछती हूँ और कई बार तो वो खुद ही बोलती है कि मुझे ऐसा वाला ये वाला ड्रेस पहनना है। तो यहाँ पर बेदू को मैंने उसकी फेवरेट ड्रेस पहना दी है और उसके बाद क्लिप भी लगा दी है। उसके बाद उसके मैंने अच्छे से पाउडर वगैरह लगाकर और नैन पेंट देखिए, नैन पेंट उसके हाथों में पैरों में इस तरीके से मैंने उसको लगा दिया है। उसको मेकअप करना था तो बस थोड़ा सा मैंने उसको इस तरीके से लगा दिया था फ्रेंड्स। और उसके बाद फ्रेंड्स मैंने जो है शाम के समय में, मैं अभी देखिए पीछे बैठी हूँ, मैं आप सभी से मिल रही हूँ। शाम के 3 बज रहे हैं, अभी 3 बज चुके हैं शाम के। दोपहर में फिर मैं कोई वीडियो नहीं बना पाई, पूरा घर दिखा रही थी आप सभी को। हमारे यहाँ दिवाली के दिन ही सारा घर धोया जाता है। जैसे बाहर में तो हम लोग शहरों में तो एक दिन पहले सारा सफाई वाला 2 दिन पहले, हफ्ते दिन पहले कर लेते हैं, लेकिन यहाँ गाँव में तो ससुराल में तो मेरे उसी दिन दिवाली वाले दिन ही सारा धोना पड़ता। सफाई तो मतलब एक हफ्ते पहले से हम लोग लगे हुए थे, लेकिन मेन जो धुलने वाला काम था वो दिवाली वाले ही दिन किया था, तो उसमें मुझे बहुत टाइम लग गया था। इस वक्त मैं इतनी ज़्यादा थक गई थी कि बिल्कुल मुझे ऐसा नहीं लग रहा था कि आज दिवाली का त्यौहार है। तो फ़िलहाल फ्रेंड्स यहाँ पर मेरा सारा A to Z जो शाम की पूजा की तैयारी होती वो हो चुकी। मंदिर के बर्तन धुलने से लेकर पूरा घर धोना और झाड़ू वगैरह पीछे का ये सारा झाड़ चुकी हूँ मैं, झाड़ कर सारा साफ़ कर दिया है। लास्ट काम बच गया है मेरा नहाना, और नहाने से पहले ये बर्तन के पिटारे जो कि ख़त्म ही नहीं होने के नाम लेते। ये मेरा वहाँ भी मैं अकेली रहती हूँ, हम तीन ही लोग हैं, फिर भी वहाँ भी मेरे बर्तन बहुत होते हैं, पता नहीं क्यों। और यहाँ तो चलो फैमिली है तो होंगे ही, तो यहाँ भी ये बहुत ज़्यादा होते हैं बर्तन। तो फ़िलहाल मैंने नहाने से पहले सारे बर्तन वॉश कर कर और उसके बाद फिर लास्ट काम था मेरा नहाना, वो मैं फिर नहा ली हूँ और मैं भी नहा ली हूँ। और देखिए मेरी सासू माँ, तो इन्होंने भी आज, इनको भी सुबह से बिल्कुल टाइम नहीं मिला क्योंकि खेत में आजकल काम लगे हुए हैं, तो त्यौहार के टाइम पर ही खेत में काम भी लगते हैं।
2 मिनट लागी मम्मी, रुक जाई, फिर साँझ खान यहीं रहो, अब हम करते बानी तब जाए, काम नहीं हो रही।
तो यहाँ फ्रेंड्स मैंने बोली भोजपुरी, और भोजपुरी आप में से कितने लोगों को समझ में आती है, कितने लोग बोल पाते हैं, मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। मेरी काफ़ी सारी फ्रेंड्स बिहार साइड से हैं, तो काफ़ी सारी फ्रेंड्स भोजपुरी समझती हैं। तो ये देखिए मेरे हाथ में रंग और आलता, क्योंकि मम्मी जैसे अभी नहाए थोड़ी देर पहले, तो उनके बालों की कोम करनी थी, मुझे चोटी बनानी थी और पैरों में रंग और आलता वगैरह लगाना था क्योंकि शाम को पूजा वगैरह करनी है। तो मम्मी को मैं यहाँ पर कर चुकी हूँ अभी रेडी, खुद रेडी हुई पहले, फिर मैंने मम्मी को रेडी कर दिया और वो वापस खेत में जाने के लिए बोल रहे थे क्योंकि अभी धान जो है वहाँ से लाया नहीं गया है। तो जब मैंने उन्हें रेडी कर दिया तो वो खेत निकल गए हैं अपना काम पे। और यहाँ पर ये बच्चे बना रहे थे रंगोली, तो मैं आप लोगों को दिखा रही थी, देखिए कितना प्यारा रंगोली बनाया है, बच्चों बच्चों ने मिल के रंगोली बनाया है, देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। और उसके बाद फिर मुझे टाइम नहीं मिला, फिर मैं उसके बाद जो है पूजा पाठ की तैयारी में लग गई, खाने पीने की तैयारी में लग गई। एक तरफ पूजा पाठ की तैयारी भी कर रही थी, एक तरफ खाने की तैयारी भी हो रही थी। तो मेरे को बिल्कुल ही हिम्मत नहीं हुआ कि मैं कैमरा उठाऊं। और बीच बीच में शाम का समय होता है तो लाइट ज़रूर जाती है, कोई त्यौहार तीज हो तो ज़रूर गांव में लाइट कटती है। तो फ्रेंड्स अभी मैं आप सभी से सीधे 8 बजे रात को मिल रही हूँ। फाइनली हमारी लक्ष्मी पूजा हो चुकी है और बहुत सिंपल तरीके से लक्ष्मी पूजा हुई है और पूजा हमारा हो गया है, पूरी फैमिली ने मिलकर हमने पूजा करी है। यहाँ जब पूजा का समय हुआ मेन टाइम ना, तब लाइट चली गई, तो टॉर्च के और फ़ोन के उजेले से यहाँ पर हमने जैसे तैसे पूजा पाठ करी है। और जैसे ही पूजा कंप्लीट हुई <laughs> वैसे ही लाइट जो है आ गई। तो मैं पूजा की क्लिप बिल्कुल भी नहीं ले पाई हूँ।
पूरी फैमिली मिलकर पूजा की, मम्मी जी, हम सभी बच्चे वगैरह सब भी थे। तो वह मैं क्लिप नहीं ले पाई क्योंकि लाइट नहीं थी, अब आई है। तो फाइनली जो छोटा मोटा काम यहाँ पर रह गया है वो मैं देख देख के कर रही हूँ और उसके बाद फिर मैं प्रणाम कर लूँगी। और इस तरीके से हमारे यहाँ जो है लक्ष्मी का त्यौहार इस बार हमने मनाया है। और सबका अपना अपना रीति रिवाज होता है, सब अपने अपने रीति रिवाज के हिसाब से ही मनाते हैं फ्रेंड्स। हाँ, वहाँ मैं रहती हूँ तो थोड़ा सा अपने हिसाब से मैं चीज़ें वहाँ पर करती हूँ, लेकिन यहाँ पर तो जैसे सासू माँ बोलते हैं, मेरी मम्मी, वैसे ही वैसे मैं यहाँ पर करती हूँ उनके हिसाब से। तो देखिए इस तरीके से हमने शाम को लक्ष्मी पूजा किया था। ये देखिए इस तरीके से हमारे कुल के देवता देवी का मतलब हमारा पुश्तैनी घर है, ये बहुत ही पुराना घर है और पुश्तैनी मतलब कुल के देवता देवी हमारे यहाँ पर है, तो मम्मी के हिसाब से ही यहाँ पर पूजा पाठ होती है। और उसके बाद फिर मैंने अपने भगवान का दर्शन करा दिया आप सभी को। बाहर आई हूँ तो यहाँ पर देखिए रंगोली के पास जो सात दिए रखे हैं वो सात दिए गांव में जितने भी मंदिर हैं सब देवता लोगों के नाम से घर के बाहर हम लोग रख देते हैं, तो वो रखे हैं। और उसके बाद फिर दिवाली हो और इस तरीके से फुलझड़ी पटाखे ना लगाओ तो त्यौहार अधूरा लगता है।
बेदू इधर देख दो, बेदू इधर देखो, बेदू इधर देख दो।
तो यहाँ पर बेदू ने इस बार दिवाली पर बहुत ज़्यादा एंजॉय किया क्योंकि यहाँ पर बच्चे थे उसकी उम्र के और वहाँ तो वो अकेली होती है। और उसके बाद ये देखिए फाइनली मेरे घर का लुक, ये है मेरे ससुराल का घर। आगे से इस तरीके से दिखता है हमारा घर और मेन रोड पर हमारा घर है फ्रेंड्स। आगे काफ़ी बड़ा बरामदा है। मैं कभी आप लोगों के साथ अपने ससुराल का होम टूर कराऊंगी, टाइम नहीं मिल पाता है। और पिछली बार भी सोचा था कि होम टूर कराऊंगी पर नहीं टाइम मिल पाया। इस बार तो मुश्किल लग रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा काम है, खेती का काम भी प्लस घर के काम भी काफ़ी ज़्यादा हो गए, तो टाइम नहीं मिल पाता है। तो अब इस वीडियो को मैं एंड करूँगी। कैसा लगा मेरा दिवाली ब्लॉग जरूर कमेंट में बताइएगा। और मिलते इसी तरीके के अच्छे से वीडियो के साथ ही। देखिए कितना एंजॉय कर रहे हैं बच्चे।